हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BS reviews में। आज हम लोग review करेंगे नेटफ्लिक्स की मूवी को।
Old ways.
तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं।
The old ways.
ये मूवी कल ही नेटफ्लिक्स पे रिलीज़ हुई थी और हाँ, ये मूवी हिंदी में अवेलेबल नहीं है। और आगे कुछ भी बोलने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि अगर आप उन लोगों में से हो जिन्हें हॉरर जॉनर को ज़्यादा ही पसंद है तो शायद आपको ये मूवी काफ़ी पसंद आने वाली है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ इस पर तो मैं आगे वीडियो में बात करूँगा। अगर हम इसकी कहानी की बात करें तो ये कहानी क्रिस्टीना नाम की एक लड़की की, जो कि एक रिपोर्टर रहती है और एक स्टोरी की तलाश में वो अपनी बर्थ प्लेस पे जाती है। लेकिन उसकी लाइफ में सब कुछ उस वक्त बदल जाता है जब कुछ लोग उसे ज़बरदस्ती किडनैप कर लेते हैं और उससे ये कहते हैं कि उसके अंदर एक शैतान है। तो क्या सच में क्रिस्टीना के अंदर कोई शैतान है और अब ये लोग क्रिस्टीना के साथ क्या क्या करेंगे और अब क्रिस्टीना क्या करने वाली है, यही सब इस मूवी की कहानी है। अगर हम इसके स्क्रीन प्ले की बात करें तो पर्सनली मुझे ये स्क्रीन प्ले काफ़ी पसंद आया, क्योंकि स्टार्टिंग में जिस तरह से हमें बताया जाता है कि क्रिस्टीना के साथ एकदम से कितना कुछ होने लग गया है और अब उसे समझ नहीं आ रहा है कि वो इन सारी चीज़ों से डील कैसे करे, वो सब इतने ज़्यादा अच्छे से तो लिखा ही गया है कि हम स्टार्टिंग से ही उसके साथ कनेक्ट हो जाते हैं और हम जानना चाहते हैं कि अब वो आगे क्या करने वाली है और कैसे करने वाली है। और उसके ऊपर से जो इस पूरी मूवी की लेंथ है वो भी काफ़ी छोटी है, जिसके कारण ये मूवी कब शुरू के कब ख़त्म हो जाती है हमें पता भी नहीं चलता। और उसके ऊपर से जिस तरह से राइटर्स ने इस पूरी मूवी में एक मिस्ट्री बना के रखी है वो भी इतनी अच्छी तो है ही कि हमें इस पूरी मूवी के दौरान होल्ड करके रखती है और बोर तो बिल्कुल भी नहीं होने देती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और फिर जिस तरह से ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं वो भी मुझे काफ़ी अच्छे लगे। ऑल दो लगभग सारे ट्विस्ट काफ़ी ज़्यादा प्रेडिक्टेबल रहते हैं और हमें पता होता है कि इन ट्विस्ट का आगे क्या होने वाला है, लेकिन फिर भी हर एक ट्विस्ट हम पे वो इम्पैक्ट छोड़ पाता है जो उसे छोड़ना चाहिए था। और जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच डायनामिक्स की, तो कैरेक्टर डेवलपमेंट तो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि हमारा लगभग सभी कैरेक्टर्स के साथ एक अच्छा खासा कनेक्शन बन जाता है और हमारे मन में उनके लिए फीलिंग आ जाती है, फिर चाहे वो फीलिंग अच्छी हो या फिर बुरी, जो कि अच्छी बात है। और जो कैरेक्टर्स के पीछे डायनामिक्स रहते हैं वो भी मुझे काफ़ी अच्छे लगे। लेकिन अगर हम इस मूवी के नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो इस मूवी में कुछ प्रॉब्लम ज़रूर हैं, लेकिन ये प्रॉब्लम कोई ऐसी नहीं है जो आपके इस मूवी को देखने का मज़ा ख़राब करेंगी। और अगर हम एक्टिंग की बात करें तो सभी एक्टर्स का काम काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, स्पेशली जिन्होंने क्रिस्टीना के कैरेक्टर को प्ले करा है उनका काम मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और अगर हम डायरेक्शन और एडिटिंग की बात करें तो डायरेक्शन तो इस मूवी का अच्छा है, लेकिन एडिटिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि एडिटर ने इस मूवी को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से एडिट किया है, जो कि मुझे देखकर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और अगर हम प्रोडक्शन क्वालिटी की बात करें तो वो भी अच्छी है। तो ओवरऑल मैं यही बोलना चाहूँगा कि ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी मूवी है। और अगर आप उन लोगों में से हो जो कि हॉरर जॉनरा के फ़ैन हैं तो आपको ये मूवी काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। लेकिन अगर आप एक न्यूट्रल ऑडियंस हो तो भी आप इस मूवी को देख सकते हो, आप बोर तो बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो मेरी तरफ से तो ये मूवी पूरी तरह से रिकमेंडेड है। और अगर आपने ये मूवी देख ली हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन या शिकायत करनी हो तो भी आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं, या फिर हमें इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में।
आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।